इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं पिताजी स्वर्गीय श्री नागरदास जी टिम्बडिया एवं माताजी स्वर्गीय रीवा बहन जी टिम्बडिया की पुण्य स्मृति में उनकी पुत्र वधू श्रीमती रूपा जी टिम्बडिया एवं परिवार, राजकोट, गुजरात।
यहाँ ये सब जब भगवान की बात करेंगे तब तो वे साकार स्थापनाएं हैं, और बाकी ये चावल आदि के अंदर ये जो आह्वान, स्थापन, सन्निधिकरण, पूजन, विसर्जन, बोले ये सब अनाकार है, निराकार है, ठीक है ना, ये निराकार स्थापना है। साकार स्थापना में एक बिंब मात्र ही उपचार है, वह जल, गंध और अक्षत आदि आठ द्रव्यों से पूजी जाती है। साकार स्थापना जल आदि आठ द्रव्यों से की जाती है। जल, चंदन, अक्षत, पुष्प, नैवेद्य, दीप, धूप, फल, अर्घ, अर्घ नहीं, अर्घ नौ नंबर पर है, आठ ही है। जल, चंदन, अक्षत, पुष्प, नैवेद्य, दीप, धूप और फल, इस तरह से आठ हो गए हैं। और इन आठों के को मिलाकर के जो बनाया जाता है उसे अर्घ कहते हैं। अर्घ, अर्घम, सबको मिला करके वो अर्घ बन गया। ये सब अष्ट द्रव्य से पूजन की जाती है। अब अन्य ग्रंथों की सहायता से नित्यमय पूजा का वर्णन करते हैं। अन्य द्रव्यों के आधार से नित्यमय पूजन का वर्णन कर रहे हैं, क्योंकि ये महत्वपूर्ण चीज़ है। रोजाना की जाने वाली पूजा की चर्चा यहाँ की जा रही है। किस तरह से करें, किस तरह से की जाती है पूजन। जो पूजन के प्रारंभ में सामने एक ठोना रखकर पुष्प चढ़ाकर हे भगवान आप यहाँ आइए ऐसी प्रार्थना की जाती है, उसका नाम आह्वानन या आह्वान है, क्योंकि आह्वान नाम बुलाने का है, यहाँ भगवान को बुलाया जाता है, इस कारण नाम आह्वान है। ये कह रहे हैं ये सब परंपरा चूंकि सूर्य सागर जी महाराज साहब ने लगभग कितने सालों पहले, आज से साठ सत्तर सत्तर साल पहले ये ग्रंथ लिखा, 2022 चल रहा है, 1950 के आसपास इस ग्रंथ की रचना हुई है। तो जब 1950 के आसपास उन्होंने ये ग्रंथ लिखा था, उस समय पूरे समाज में एक ही परंपरा चलती थी, ठोना रखा जाता था और ठोने में रख करके स्थापना की जाती थी।
यही पद्धति चलती थी, पूरे देश में यही चलता था। फिर ये उन्होंने लिखा यहाँ पर। अब समस्या ये है कि जब सामने भगवान विराजमान हैं तो फिर ठोना रख करके पूजन करने की ज़रूरत क्या है? जब सामने भगवान विराजमान हैं तो फिर अपने परिणामों में ही स्थापना कीजिए ना, परिणामों में ही बुलाइए ना, परिणामों में ही सन्निधिकरण की बात कीजिए ना। ठोना होता है, ठोना एक अलग शेप का बना हुआ होता है जिसमें ऊपर ऐसे प्लेट जैसी होती है और अलग से होता है वो दो थालियों के अलावा, उसे ठोना कहा जाता है। एक विशेष प्रकार की आकृति है, नेट पे सर्च करेंगे तो आपको ठोने की आकृति मिल जाएगी। तो उसमें लौंग से कोई स्थापना करते थे, कोई लौंग रखते थे उसके अंदर, कोई पीले चावल जो हैं उसको नौ गिन करके उनसे स्थापना करते थे। वो स्थापना वगैरह का जो पात्र हुआ करता है उसे उसे ठोना कहते हैं। तो अभी लेकिन उसकी कुछ सार्थकता दिखाई नहीं देती। फिर दूसरी समस्या ये है कि यदि आपने उस लवंग में परमात्मा की स्थापना कर ली, उस लवंग में, तो अब आप उसका क्या करेंगे? वो तो अलग से स्थापित हो गए परमात्मा उसमें। ये भी एक प्रकार की समस्या आती है। तो बहुत तरह से विचार पूर्वक जब ये सब बातें हुई तो ठोना रखना बंद हुआ। लेकिन फिर भी अभी भी जो बड़े विधान वगैरह होते हैं, अनुष्ठान होते हैं, पंचकल्याणक जैसे मान लीजिए, या फिर बड़े विधान इंद्रध्वज विधान हैं, सिद्ध चक्र विधान हैं, या ऐसे जो बड़े विधान हैं आठ आठ दिन के विधान, उनमें स्थापना ठोने में ही कराते हैं, मंडल पे कराते हैं। उसका एक बात ये भी हो सकती है, दैनिक पूजन में तो कुछ उपयोगिता लगती नहीं है। एक बात ये भी हो सकती है, जब आप भगवान के सामने बैठ कर के पूजन कर ही रहे हो तो आपको अलग से अपने ठोने में अलग से भगवान बनाने की क्या ज़रूरत है। अब बड़े बड़े विधान हैं, अनुष्ठान हैं, भगवान कहाँ हैं और हम वहाँ से सौ फीट दूरी पर बैठे हुए हैं, न हमें भगवान दिख, वो सब परंपराओं में उनमें वो सारी बातें हैं। खैर ये विवाद के विषय नहीं है, लेकिन इतना समझ लीजिए कि कुछ ज़रूरत नहीं है उसकी, है ना, उसकी ज़रूरत नहीं है, ठोने वगैरह की ज़रूरत नहीं है, इसी तरह से धूप वगैरह की ज़रूरत नहीं है, और मतलब धूपाने की ज़रूरत नहीं है सब, क्योंकि हिंसा भी सारी बातें सब बतलाएंगे आगे क्या क्या किया जाना चाहिए, कैसे किया जाना चाहिए, थोड़ी थोड़ी सी बातें सिखा रहे हैं। मैंने प्रयोजन दिखता हो तो आप कीजिए, नहीं प्रयोजन दिखता है तो क्या मतलब है, और प्रयोजन दिख नहीं रहा है इसलिए करने की कुछ उपयोगिता नहीं, हमने स्पष्ट ही कह दिया है, है ना। मैंने जब मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ तो उसका अर्थ ये नहीं है कि मैं कोई निर्णय नहीं दे रहा हूँ। निर्णय तो यही दिया जा रहा है कि नहीं करें, यही ठीक है, यही उचित है, है ना। चलिए, और बड़े विधानों वगैरह के अंदर कराते हैं, हमारे भी प्रतिष्ठाचार्य वगैरह सब कराते हैं। स्थापना के लिए खड़े हो जाइए, बुलाइए। माने स्थापना की जो ये प्रक्रिया है जिसमें ये तीन चरण बतलाए गए हैं, जिसमें पहला आह्वानन, फिर स्थापन, फिर सन्निधिकरण, ये जो तीन चरण प्रारंभ के जो बतलाए हैं, इन तीनों चरणों में कम से कम खड़े हो जाना चाहिए। पीछे भी प्रकरण आया था, भगवान जिनेंद्र देव की पूजन खड़े होकर के करें कि बैठ के भी कर सकते हैं, ये प्रकरण आया था पीछे। और जब ये प्रकरण चला था तो यहाँ तो सूर्य सागर जी महाराज साहब ने बिल्कुल स्पष्ट कह दिया था कि आपको खड़े होकर के ही करनी चाहिए। फिर हमने कहा भाई अब क्या करें, हम जानते हैं पंचम काल है, हीन सैनन है, शारीरिक शक्ति कम है, कर लो वही बड़ी बात है। फिर किसी के एक दिन पूजन कर लिए और तीन दिन पूजन के लिए नहीं आ पाए तो हमने कहा भैया कम से कम स्थापना में तो खड़े हो जाओ, कम से कम किसी व्यक्ति को बुला रहे हो, तीर्थंकर परमात्मा को जिनकी पूजन कर रहे हो उनको बुला रहे हो, तो कम से कम उस समय तो तुम खड़े हो जाओ हाथ जोड़ करके उनकी अगवानी के लिए कि प्रभु आ रहे हैं। और ये आ रहे हैं ये कहना भी उपचार मात्र ही है, न कोई आता है न कोई जाता है, आने जाने का तो सवाल ही नहीं है। और इसी तरह से जैसे अभी यहाँ आह्वानन की हम बात कर रहे हैं, बुलाने की बात कर रहे हैं, उसी तरह से जब अंत में जब बात की जाती है तो फिर ये कहा जाता है, लोग इस तरह की बातें कहते हैं, ते सब जाओ कृपा करी अपने अपने स्थान। ऐसा कभी कहा जाता है क्या? ये कोई अच्छी बात है क्या? आए जो जो देवगण पूजे भक्ति प्रमाण, ते सब जाओ कृपा करी अपने अपने स्थान। गजब हो गया यार, ये बड़ा बेइज्जत कर दिया आपने उन देवी देवताओं को। पूजन करने के लिए आए थे, माने पूजन करने के लिए आकर के बैठे। सोचना एक बार, थो, थोड़ी सी कल्पना करने के लिए कह रहा हूं मैं आपको, जो लोग इस तरह की पंक्तियां अंत में जिस तरह से बोलते हैं उन्हें सोचना चाहिए, हम पूजन कर रहे हैं और हमारे साथ साथ में सब आ गए। आपने जिनको बुलाया था, अत्र अवतर अवतर संभोषट आह्वाननम, अत्र तिष्ठ तिष्ठ ठेठे स्थापनम, अत्र मम सन्निहित, तो मेरे नजदीक आकर के विराजमान हो जाओ। ये सारी बातें हो गई। अब अंत में जब पूजन पूरी हो गई, बोले साहब मैंने मेरी पूजन कर ली है, अब तुम लोग जो आए थे सब जाओ अपने अपनी जगह पे। अरे अरे ये कोई गजब बात हो गई, जाओ अपनी अपनी जगह पे, ये कैसे कैसे होगी क्या? तो गड़बड़ हुई नहीं, तो ये अच्छी भाषा नहीं है। फिर उस भाषा को बदल करके कुछ लोगों ने क्या कर दिया फिर बाद में कि आए जो जो देवगण पूजे भक्ति प्रमाण, ते सब मेरे मन बसो चौबीसों भगवान। उनको सबको अपने मन में बसा लिया। अरे लेकिन ये पंक्तियां ही उचित प्रतीत नहीं होती है भैया।
यहाँ इसलिए बातें जचती नहीं है, ये कुछ बातें ये जैन संस्कृति के अनुरूप नहीं दिखाई देती हैं। ये ऐसा लगता है जैसे कहीं से कुछ जोड़ दी गई हो, मिलावट और मिश्रित जैसी लग गई हो। ये दो लाइनें खतरनाक लाइनें हैं। अब चलती है तो चलती है, लोग जब जब किताबों में जो लिखी है तो लोग पढ़ देते हैं, चल जाती है ऐसी। अब लेकिन अपने को थोड़ा विचार विवेक होना चाहिए, हम क्या बोल रहे हैं और हम क्या कर रहे हैं। न तो भगवान को विदा करना और न उनको हृदय में बिठा लेना, क्योंकि यदि आपने, अच्छा एक और गजब की बात कहता हूँ भाई साहब, एडवोकेट साहब, एक और गजब की बात कहता हूँ। पहली गलती तो पहले तरह के लोगों ने की जिन्होंने कहा ते सब जाओ कृपा करी, ये तो बेइज्जत करके उन्होंने उनको भगा दिया, ये तो गलत बात हो गई, आपने उनको जाने की बात कह दी, है ना। अच्छा, अब अब दूसरी बात कहते हैं कि ते सब मेरे मन बसो। अब वो कुछ थोड़े जो ज़्यादा समझदार हुए उन्होंने क्या किया, ते सब मेरे मन बसो, कि नहीं नहीं साहब हम तो भेज नहीं रहे, हम तो अपने मन में ही बसा रहे हैं। कि ठीक है साहब, तुमने इनको मन में बसा लिया, अब दूसरे दिन आकर के फिर कह रहे हो अत्र अवतर अवतर, तुम्हारे तुम्हारे तो मन में बसे थे, फिर कह रहे हो अत्र अवतर अवतर, तो फिर मुसीबत। <laughs> थोड़ी समझने की चेष्टा करना। यदि आपके मन में वे बस गए, क्या चौबीस भगवान आपने उनको मन में बसा लिया, अब अब दूसरे दिन फिर आकर के फिर तुम कह रहे हो अत्र अवतर अवतर अत्र तिष्ठ तिष्ठ अत्र मम सन्निहितो, फिर कह मन में तो बसे थे, अब कहां से बुला रहे हो तुम, तुम्हारे मन में तो बैठा हुआ हूं मैं। तो बोले ये जो दो लाइनें हैं, इन लाइनों का किसी तरह से कोई सुमेल नहीं बैठता है। ये मैंने बात कही है, है ना, आपके जिसके जो जचे सो करें, मेरा कोई ऐसा कोई किसी से कोई खींचतान और विवाद वाली बात नहीं है, मैंने तो सत्य बात आपको बताई है, है ना। मैं तो जो बात जैसी जचती है, क्या होना चाहिए, अरे अपने विवेक अपनी बुद्धि को अपने साथ में तो रखो यार, मैं ये कहना चाहता हूँ। अपनी बुद्धि तो अपने पास में होनी चाहिए ना कि हम कर क्या रहे हैं, हमारे द्वारा किया क्या जा रहा है। जब तक ये बातें आपके पास में नहीं होगी, बुद्धि में नहीं होगी, तब तक तो बस लकीर पर लकीर पीटे चले जाते हैं हम। यही हो रहा है भाई साहब, ये ऐसे करना, ये ऐसा होना, ये बोला, ये कि अरे भाई क्या रोज रिपीट करते हैं, रोज रिपीट करते हैं, मन में भी बसा लिया, फिर दोबारा बुला लिया, फिर मन में बसा लिया, रोज रोजाना मन में बसाते जा रहे हो और फिर रोज बुलाते भी जा रहे हो। और कई लोग ऐसी नादानी करते हैं जो कहते हैं जाओ जाओ यहाँ से, भागो यहाँ से, हो गई हमारी पूजा, अब तुम्हारा क्या काम, समझ में नहीं आती। कुछ लोग ये कहते हैं कि नहीं नहीं चौबीसों को नहीं बुलाया था, वो तो हम जब पूजन कर रहे थे ना, तो जो लोग और दूसरे देवता लोग आ गए थे ना हमारे साथ में पूजन करने के लिए, उनको कह रहे हैं भाई जाओ, तो भाई जब तुम्हारी पूजन खत्म हो गई तो अपने आप ही चले जाएंगे, तुम्हें भेजने की कहने की क्या जरूरत है।
अच्छा, मैं ये कहता हूँ, जब आपके घर में भी कोई मेहमान आते हैं तो आप उन्हें कहते हैं आइए साहब, आइए, पधारिए। फिर जाते जब आपका आयोजन खत्म हो जाता है तो क्या ऐसा बोला जाता है क्या, अब जाओ साहब आप, अब जाओ, हमारा आयोजन खत्म हो गया, अब जाओ। अरे चले जाएंगे अपने आप ही, तुम्हारा आयोजन खत्म हो गया तो। तुमने प्रीति भोज के लिए बुलाया और प्रीति भोज के लिए बुलाया तो और वो आए, अब उनको ये कहो जाओ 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 भैया, अब तुम्हारा प्रीति भोज खत्म हो गया, अब तो जाओ। अरे जिसको जाना है अपने आप चले जाएंगे यार, सीधी सी बात है। थोड़ा अ, समझदार बनने की चेष्टा करें, <laughs> बात समझ में आनी चाहिए, है ना। चलिए बात पढ़ता हूँ यहाँ से, प्रकरण ये पूरा करेंगे अभी अपन, है समय अपने पास में भी। तो 364 नंबर पेज पर, जब भगवान के आह्वान के बाद ठोने पर हे भगवान आप यहाँ पधारिए यह बोलकर पुष्प चढ़ाते हैं, उसका नाम सन्निधिकरण है। ठीक है, सन्निधिकरण शब्द का अर्थ अपने समीप में करने का है। सन्निधिकरण का अर्थ अपने समीप में करने का है। भावानुसार भगवान को अपने समीप में बिठाया जाता है, भावों के अनुसार, एवं समीपवर्ती किया जाता है। ठीक है, इसको इस कारण सन्निधिकरण कहते हैं। बस भावों में ये भावना है कि प्रभु आप मेरे नज़दीक आ जाएं, बस इस भावना से यहाँ ये बात कह रहे हैं। देखिए, मैं जो बातें आपको बतला रहा हूँ, सच में ये बातें न तो किसी से करने की है, न किसी को कहने की है, न किसी को समझाने की है। नहीं तो कल ही आप मंदिर में जाकर के करने वालों को जब आप ये उल्टी सीधी बातें कहेंगे, फिर वो कहेंगे किसके पास गए थे, क्या सुने आए और क्या सुनते हो और क्या उटपटांग बातें हैं और हम तो यही करेंगे और हमारा यही, फिर आप मना करेंगे, फिर वो करेंगे। भैया नो डिस्कशन, नो ऑब्जेक्शन, सीधी सी बात है। हमें ना किसी से झगड़ा करना है, क्यों करें भैया विवाद, जिसको समझना हो सो समझो। और मैंने जो आपको पिछले आधे घंटे में बात बतलाई है, 20-25 मिनट इस विषय के ऊपर जो मैंने कही है आपको, आप 2 मिनट में खड़े खड़े उस व्यक्ति को क्या समझा देंगे और वो क्या समझ लेगा आपके कहने से। यदि आपको थोड़ी सी कुछ बात लगती हो, आप हमारा प्रवचन भेज दीजिएगा उनको, पूरी बात पूरी आगे पीछे सुने, समझ में आ जाए तो ठीक है, नहीं आए तो जिसकी जैसी हो ना, कोई बात नहीं, उसमें क्या है, ठीक है ना। न विवाद नहीं बढ़ना चाहिए। जैन दर्शन ये कहता है कषायें नहीं होनी चाहिए, सीधी सी बात है भैया। कषाय मुक्ति किल मुक्ति रेवे, कषाय मुक्ति ही वास्तव में मुक्ति है। कषायें नहीं करें, विवेक से काम लेवे, पूजन करते समय सावधानी रखें।
क्या कर रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, क्यों बोल रहे हैं, किसके सामने बोल रहे हैं, उसका कैसा फल होगा, इन सारी बातों के संदर्भ में विचार करें। हर चीज़, मैं तो कहता हूँ, आप पूजन की थाली यदि आपने बनाई है तो उस थाली में यदि स्वस्तिक बनाया है तो आपको पता होना चाहिए ये स्वस्तिक किस बात का प्रतीक है। आपने यदि थाली में पांच स्वस्तिक बनाए हैं तो आपको पता होना चाहिए पांच स्वस्तिक किस बात के प्रतीक हैं। किसी ने यदि नौ बनाए हैं तो पता होना चाहिए नौ क्यों बनाए हैं। आपने ओम बनाया है, ह्रीम बनाया है, ओम के ऊपर चंद्रबिंदी बनाई है, आपको जो आपने थाली लगाने के पहले सजाने के लिए आपने जो कुछ भी किया था आपको पता होना चाहिए। क्या पता होना ही चाहिए आपको, अदरवाइज तो फिर देखा देखी चल रही है। पूरे दुनिया भर में बहुत सारे लोग हमसे पूछते हैं कभी कभी ये बात कि पंडित जी एक बात बताओ हमारे को कि हम पूजन कर रहे हैं, पूजन की थाली को कैसे बनाना चाहिए, तीन स्वस्तिक बनाएं कि पांच बनाएं कि सात बनाएं कि नौ बनाएं कि ओम बनाएं कि इधर ये बनाएं कि इधर ये बनाएं। अब मैं क्या बतलाऊं भाई साहब, हिंदुस्तान में जितने जैन मंदिर हैं हर मंदिर की अलग अलग पूजन पद्धति है, हर मंदिर की अलग अलग पूजन पद्धति है। मुनि संघों में, आरिका संघों के अंदर जाकर के देखेंगे तो हर जगह पर अलग अलग पूजन की पद्धति है। कोई क्या करवाता है, कोई क्या करवाता है, कोई कैसे करवाता है, कोई कैसे करवाता है। बट जैन पद्धति क्या है वो मैं आपको बतला रहा हूं। आप जो कर रहे हैं उसका आपको पता होना चाहिए कि ये क्यों की जा रही है। भावना से मतलब है भाई साहब, आपने यदि तीन डॉट लगाए हैं उसके ऊपर तो आपके मन में ये भाव व्यक्त होने चाहिए कि ये रत्नत्रय का प्रतीक है। आपने यदि चंद्र बिंदी लगाई है तो कोई चांद तारे नहीं बना दिए हैं। सिद्ध शिला पर जाकर के हे प्रभु यहाँ विराजमान होऊंगा, आप बनाते जाइए, स्वस्तिक बनाते जाइए, चारों स्वस्तिक बनते समय कॉर्नर्स को कट कर दीजिए। इनसे मुक्त होने के लिए रत्नत्रय ही मार्ग है और चंद्रमा और वो सिद्ध शिला पर जाकर के विराजमान हो जाऊंगा, ऐसी ऐसी भावना व्यक्त करते जाइए, अंदर से परिणाम सजोते जाइए। इन सब बातों के लिए होती है ये सारी बातें, तो और क्या है। देखिए फिर ये कह रहे हैं यहाँ पर ये सन्निधिकरण हो गया। वास्तव में जो ऊपर स्थापना आह्वान आदिक बतलाए हैं वे सत्कारवाची शब्दों का प्रयोग है, न कि यथार्थ स्थापना का। देखो ये कितना स्पष्ट कर रहे हैं महाराज साहब, ये लिख रहे हैं ये सब सत्कारवाची शब्द हैं भाई साहब, ये कोई यथार्थ नहीं है। ऐसा मत समझ लेना कि आ ही गए भगवान, क्योंकि यथार्थ स्थापना तो साक्षात प्रतिमा के सामने विराजमान है ही, सामने ही भगवान विराजमान है, वो यथार्थ स्थापना थी। ये तो सिर्फ सत्कारवाचक शब्दों का ही प्रतिपादन किया गया है। हमने तो यहाँ सिर्फ शब्द बोले हैं, ये शब्द तो उपचार से बोले गए थे, भाई साहब पधारिए, न पधारने वाले न आने वाले न कुछ भी।
कितने लोग मिलते हैं अभी शिखर जी में, कितने लोग मिले, महाराज वो, वो क्या पंडित जी साहब हमारे यहाँ आना, पंडित जी साहब आना साहब हमारे यहाँ इस गांव में जरूर आना, जरूर आना। जरूर आएंगे साहब। अब उन्होंने कह दिया आना, हमने कह दिया आएंगे, अब खत्म हो गई बात। अब, अब क्या, क्या लेना देना है उसका भाई, जे कितना उपचार है ये। उन्होंने कहा था पधारना साहब, हाँ साहब पधारेंगे। न कोई आयोजन, न कोई कार्यक्रम, न कोई तिथि, न कोई वो अनुष्ठान, न कोई शिविर, आना सब आएंगे सब, ठीक है सब। हम क्या कहें बतलाओ, आएंगे नहीं कहे तो ये कहेंगे नहीं आएंगे, ऐसा कैसे कहें। देखिए, जो भगवान की आठ प्रकार के द्रव्यों से पूजन करते हैं उसका नाम पूजन है। पूजन में द्रव्य भगवान के चिंतवन में चढ़ाए जाते हैं, जैसे सद्वारि गंधाक्षत पुष्प जातई नैवेद्य दीपामर धूप धूम्रई फलैर्विचित्रै घन पुष्प योग्यान जिनेन्द्र सिद्धांतयतीन यजेहम। मैं स्वच्छ जल, चंदन, अक्षत, पुष्प, नैवेद्य, दीप, धूप और फलों द्वारा अरहंत, शास्त्र और गुरुओं की पूजन करता हूँ। इन सब के द्वारा मैं इन सब की पूजन करता हूँ। पूजन के पश्चात पूजक श्रावक के ऐसे भाव निक्षेप से भाव रहते हैं। देखना क्या लिख रहे हैं, ये कह रहे हैं महाराज साहब, ये जिन्होंने लिखा है सूर्य सागर जी महाराज साहब, ये लिख रहे हैं पूजक श्रावक के ऐसे भाव निक्षेप से भाव रहते हैं कि साक्षात भगवान यहाँ पर विराज रहे हैं। भक्त के भाव कैसे हैं, पूजन करने वाले के भाव कैसे हैं, पूजक के भाव कैसे हैं, ओहो अरे साक्षात प्रभु विराजमान है। आपकी फीलिंग किस तरह की है, अरे भगवान विराजमान है, अरे आदिनाथ भगवान विराजमान है, अरे शांतिनाथ प्रभु सामने विराजमान है, तीन लोक के नाथ यहाँ पर विराजमान है, क्या विराज रहे हैं। और मैं उनको पूजन करने के बाद बिना विसर्जन किए चला जाऊंगा तो भी सचमुच होगा, प्रत्युत अविनय का कारण होगा। अतः आह्वान किए हुए जिन देव के प्रति प्रार्थना करता है कि मैंने जो अपनी भक्ति और शास्त्र के अनुकूल जिन पंच परमेष्ठी देवताओं के आह्वान, स्थापन और सन्निधिकरण पूर्वक पूजन कर ली, वे मेरी पूजा और सत्कृति को स्वीकार करें।
बस भावना ही है और कुछ नहीं है इसमें, भावना के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है, सिर्फ भावनाएं व्यक्त की जाती है अंत में। और जिसे अपन कहते हैं शांति पाठ और विसर्जन, ये इसको कहकर जो शांति पाठ के पश्चात पुष्प चढ़ाए जाते हैं उसका नाम विसर्जन है। ये सब शांति की कामना, देश सुखी हो, राष्ट्र सुखी हो, नगर सुखी हो, है ना, ये सब होती है इस तरह की बातें। सर्व जगत के जीव सुखी हों, ये सारी भावनाएं। हे भगवान आपकी पूजन की है मैंने, तो क्या शांति पाठ क्या है? शांतिनाथ भगवान की नहीं है वो। पंचम चक्रवर्ती पदधारी, अब ये तो शांतिनाथ भगवान की चर्चा हो गई, लेकिन वास्तव में जो शांति पाठ है वो तो चौबीसों तीर्थंकर ही हमारे शांतिदाता हैं, और उनमें सर्व जगत के जीवों की शांति की भावनाएं हैं इस तरह की। भैया हे जिनेंद्र देव, सच में जो पूजन की गई है, जो बातें कही गई है, पूजन में जो बातें बतलाई गई है, हे जिनेंद्र देव, यदि ये बातें हमारे जीवन में उतर जावें, जिन शब्दों का उच्चारण हमने आपके सामने किया है, हे प्रभु आप जैसे परमात्मा बन गए थे, यदि आपके स्वरूप को मैंने सच में पहचान लिया तो फिर क्या होगा? यही तो शांति है। अरे मन शांत है तो ग्रह शांत है, घर शांत है तो फिर सब धीरे धीरे शांति ही शांति है। यह विसर्जन सबके अंत में होता है। माने विसर्जन को अपन कहते हैं, अब इसको अच्छी भाषा तो नहीं है लेकिन दुकान उठा देना, नहीं बोलना चाहिए ऐसी भाषा, लेकिन ऐसा समझ लीजिए आप पूरा कर दिया भैया अपन ने, पूर्णाहुति, विसर्जन माने संपन्न हो गया, कंप्लीट हो गया काम, ऐसा। यह विसर्जन सबसे अंत में होता है, माने विसर्जन हो गया, अब कुछ नहीं, अब विसर्जन हो गया और उसके बाद में कोई भी कहीं कहे कि साहब ये अर्घ और चढ़ा लो, ये अर्घ और चढ़ा लो, हम क्या कहें भैया अब तो विसर्जन हो गया, अब विसर्जन के बाद में थोड़ी ना कुछ किया जाता है, क्षमापना ही हो गई, संपन्न ही हो गया, अब तो नौ बार नमोकार मंत्र बोल करके ही खत्म कर दो चर्चा, निपट गया बस। तो ये विसर्जन सबके अंत में होता है। इस प्रकार ग्रंथांतरों के सार को लेकर, ग्रंथांतरों के सार को लेकर पंचाचार्य नित्य पूजन जो कि प्रतिदिन गृहस्थ से की जाती है का संक्षेप से स्वरूप आदि बतलाकर वर्णन किया। महाराज साहब ये कह रहे हैं, ये जो
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं पिताजी स्वर्गीय श्री नागरदास जी टिम्बडिया एवं माताजी स्वर्गीय रीवा बहन जी टिम्बडिया की पुण्य स्मृति में उनकी पुत्र वधू श्रीमती रूपा जी टिम्बडिया एवं परिवार, राजकोट, गुजरात।